नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। आपको बता दें कि एक बार फिर से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने राहुल गांधी और इसी के साथ ही Congress पर जमकर निशाना साधा। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने इशारों ही इशारों पर राहुल गांधी पर तंज कसते हुए कहा कि हमारे यहाँ पर कुछ ऐसी ओपिनियन पोल्स की संस्थाएं हैं जो कि लगातार एक ही प्रोडक्ट को बार बार लॉन्च करती रहती है, उसे रीलॉन्च करती रहती है, लेकिन री इमेजिन नहीं करती है। अब इस चीज को लेकर के जिनको तंज कसा जा रहा था वहां पर तमाम लोग जो मौजूद थे इस बात को सुनकर के जोर जोर से हंसने लगते हैं, जिसके बाद प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि यहाँ पर तो काफी ज्यादा समझदार लोग हैं और आगे मुझे जिक्र करने की मेरे ख्याल से आवश्यकता नहीं है। इसी के साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने तत्कालीन सरकार पर हमला करते हुए कहा कि पहले तो लोग जो हैं वो एक-एक काम को लेकर के सरकार से परमिशन लेते थे और इसी के साथ ही लोगों को रेडियो, टेलीविजन, इन तमाम चीजों को चलाने के लिए भी सरकार से लाइसेंस लेने की नौबत थी। बता दें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने शुक्रवार यानी कि 17 फरवरी को इशारों में राहुल गांधी पर बड़ा कटाक्ष किया। उन्होंने ईटी global business summit में कहा कि हमारे यहाँ तो अधिकतर ओपिनियन मेकर हर छह महीने में एक ही प्रोडक्ट के रीलॉन्च में बिजी रहते हैं और इस रीलॉन्च में भी वो री इमेजिन नहीं करते। बता दें कि पीएम मोदी ने यह दावा किया कि उनकी सरकार आने के बाद भ्रष्टाचार पर लगाम लगी है, लेकिन 2014 से पहले सिर्फ एक ही परिवार का ध्यान रखा गया था। राजीव गांधी ये कहते थे कि एक रुपया भेजा जाता है तो 15 पैसे पहुंचते हैं। सोचिए, उनके हिसाब से सोचा जाए तो हमने पिचासी फीसदी पैसा बचाया है। बता दें, दरअसल उन्नीस सौ पिचासी में तत्कालीन पीएम राजीव गांधी ने सूखाग्रस्त ओडिशा के कालाहांडी जिले के दौरे पर यह बात कही थी। आपको बता दें कि इसी के साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने Congress पर कटाक्ष करते हुए कहा कि 2014 से पूर्व जो सरकारें चलाती थी उनमें माई बाप संस्कृति को वो पसंद करते थे। वंशवाद या परिवारवाद की राजनीति पर निशाना साधते हुए पीएम मोदी ने कहा कि सरकारें नागरिकों के साथ मालिकों की तरह व्यवहार करती थी और हमेशा हर बात में उन पर शक करती थी। नागरिकों को जो कुछ भी करना था उसके लिए सरकार की अनुमति लेनी पड़ती थी। आपको बता दें कि पीएम मोदी ने यह भी कहा कि कुछ लोग गरीबी हटाओ की बातें भले ही करते थे, लेकिन सच्चाई ये थी कि पहले गरीबों को देश पर बोझ समझा जाता था। हमारा फोकस गरीबों का सशक्तिकरण करने पर है ताकि वे देश की तेज ग्रोथ में अपनी पूरी क्षमता के साथ देश के विकास में योगदान कर सके।
दरअसल पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था। बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने यह भी दावा किया कि साल 2014 में देश में 100 से ज्यादा ऐसे जिले थे जिन्हें बहुत ही पिछड़ा माना गया था। हमने पिछड़े जिलों के इन कॉन्सेप्ट को री इमेजिन किया। नौ सालों में साढ़े तीन लाख किलोमीटर गांवों में रोड बनाए गए। ये सारा हिसाब पिछले नौ साल का है। तीन करोड़ गरीब परिवारों को घर दिए हैं। वहीं पीएम मोदी ने कहा कि विश्व जब कोरोना से गुजर रहा था तो हिंदुस्तान के लोगों ने दुनिया को दिखाया कि आपदा को कैसे अवसर में बदला जाता है। उन्होंने कहा कि भारत के सामर्थ्य की गूंज global business summit में भी सुनाई दे रही है। उन्होंने बताया कि जब हम पिछली बार मिले थे तो मास्क रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा नहीं था, लेकिन ईटी समिट 2020 के ठीक पांच दिन बाद WHO ने कोविड को पैंडेमिक घोषित कर दिया था और कुछ ही समय में पूरी दुनिया ही बदल गई। बता दें, उन्होंने कहा कि वैश्विक व्यवस्थाएं बदल गई और अब भारत भी बदल चुका है। आपको बता दें कि आर्थिक समाचार पत्र economic times की global business summit में प्रधानमंत्री ने अपनी सरकार की कई सारी उपलब्धियां भी गिनाई। उन्होंने कहा कि जब देश ने हमें सेवा का मौका दिया है, सबसे पहला कदम परिकल्पना नई सोच को लेकर के था। वर्ष 2014 में करोड़ों के घोटालों और भ्रष्टाचार के कारण गरीबों को उनके अधिकारों से वंचित किया गया था। युवाओं की आकांक्षाएं पूरी नहीं हुई थी। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने याद किया कि एक समय था जब नागरिकों को टीवी या रेडियो सेट रखने के लिए लाइसेंस की आवश्यकता होती थी। उन्होंने कहा कि इतना ही नहीं, उन्हें ड्राइविंग लाइसेंस की तरह ही रिन्यू भी कराना होता था। साथ ही पीएम ने आगे ये भी कहा कि 1990 के दशक में आर्थिक सुधार मजबूरी और माई बाप की मानसिकता के तहत किए गए थे। 2014 के बाद हमने पहले सरकार के दृष्टिकोण को बदल दिया है। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भारत ने दुनिया को दिखाया है कि सशक्त राष्ट्र का क्या मतलब होता है। जहां पहले पांच नाजुक देशों की बात होती थी, वहीं अब भारत को इसके उलट एक मजबूत और सशक्त राष्ट्र के रूप में पहचाना जाता है। भारत ने दुनिया को दिखाया है कि आपदाओं को अवसरों में कैसे बदला जा सकता है। पीएम मोदी ने आर्थिक समाचार पत्र के वैश्विक व्यवसाय शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए ये भी कहा कि सड़क निर्माण, मेट्रो नेटवर्क के विस्तार, रेलवे लाइन बिछाने और हवाई अड्डों की संख्या बढ़ाने समेत विभिन्न क्षेत्रों में अपनी सरकार की तमाम उपलब्धियों का जिक्र किया। उन्होंने वैश्विक निवेशकों से भारत की विकास गाथा में भाग लेने का आह्वान तक किया। उन्होंने कहा कि देश इसके बदले रिटर्न की गारंटी देता है। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने इस बात पर भी इशारा किया जब डिजिटल पेमेंट को लेकर के बहुत बड़ा इशू बनाया जा रहा था, लगातार विपक्ष जो है डिजिटल पेमेंट का मुद्दा उठा रही थी और ये कहा करती थी कि भारत जैसे देश में तो अधिकतर लोग गरीब रहते हैं, तो आखिर डिजिटल पेमेंट कितना सक्सेसफुल उदाहरण रहेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने इस बात पर जिक्र करते हुए कहा कि मुझे किसी ने एक वीडियो भेजा था जिसमें डिजिटल पेमेंट का एक बहुत अच्छा उदाहरण देखा मैंने। उसमें देखा जा सकता है कि कैसे शादी का माहौल है, ढोल वाला ढोल बजा रहा है और ढोल वाले ने एक क्यूआर स्कैनर लगा रखा है अपने ढोल में, जिससे कि एक व्यक्ति स्कैन करता है और उसके बाद उसे शगन देता है। तो ये डिजिटल पेमेंट का अपने आप में बड़ा उदाहरण है। बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने जहां rahul gandhi पर इशारों इशारों पे तंज कसा, तो इसको लेकर के लगातार Congress पार्टी पर भी बड़ा निशाना साधा है। आपको बता दें, दरअसल जो उन्होंने तंज कसा तो इसको लेकर के सोशल मीडिया पर भी लगातार लोग मीम्स बना रहे हैं और खासकर इंडिया टुडे के द्वारा जो मैगजीन का कवर बार-बार rahul gandhi के चेहरे पर बनाया जाता है, भारत जोड़ो यात्रा को भी लेकर के इंडिया टुडे ने एक आ, कवर बनाया था, मैगजीन कवर, उसमें भी rahul gandhi का जिक्र किया था और ये कहा था कि एक बार rahul gandhi कमबैक कर रहे हैं और एक गजब का जो उनका लहर है वो देखने को मिलेगा। तो इसी चीज को लेकर के प्रधानमंत्री मोदी ने तंज कसा और, और उनका सीधा कहना था कि हमारे यहाँ पर कुछ ओपिनियन मेकर हैं जो कि लगातार एक ही प्रोडक्ट के रीलॉन्चिंग पर लगे हुए हैं। बता दें कि rahul gandhi को लगातार Congress पार्टी भी रीलॉन्च करती रहती है, चाहे फिर वो भारत जोड़ो यात्रा के तहत हो या फिर उन्हें पार्टी की मजबूत लीडर बनाने के तौर पर हो। तमाम ऐसी चीजें हैं Congress की ओर से। ये एग्जाम्पल है कि rahul gandhi को कैसे अपना लीडर बताया जाता है, बार-बार उन्हें एज अ पीएम कैंडिडेट प्रस्तुत किया जाता है और ये ऑप्शन दिखाया जाता है कि विपक्ष की ओर से अगर कोई मजबूत चेहरा है rahul gandhi जो कि Congress के नेता हैं। बता दें कि मल्लिकार्जुन खड़गे, शशि थरूर और इसी के साथ ही सलमान खुर्शीद जैसे जो तमाम सीनियर लीडर हैं वो भी लगातार rahul gandhi की वाहवाही करते हैं और उनके मुताबिक rahul gandhi से बढ़िया पीएम उम्मीदवार कोई हो ही नहीं सकता, ऐसा भी उनका कहना है। साथ ही विपक्ष की अगर माने तो विपक्ष की ओर से भी कमलनाथ ने यह हवाला दिया था और उनका कहना था कि अगर 2024 में चुनाव होता है तो मोदी के सामने rahul gandhi ही पीएम के कैंडिडेट होंगे विपक्ष की ओर से। फिलहाल विपक्ष को लेकर के अभी फिलहाल इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं है। अगर अलग-अलग नेताओं की माने तो उनकी अलग-अलग राय है। जहां केजरीवाल अपने आप को सूटेबल उम्मीदवार समझते हैं, तो वहीं ममता बनर्जी जो हैं वो भी पीएम बनने का ख्वाब देख रही हैं। इसी के साथ ही बिहार की सियासत संभालने वाले नीतीश कुमार भी कहीं ना कहीं अपने आप को पीएम पद की दावेदारी मजबूत करते हुए मानते हैं। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।